हेलो फ्रेंड्स, मैं सरोज। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम Scraper चैप्टर में से कुछ क्वेश्चन आंसर देखेंगे। इस चैप्टर में 28 क्वेश्चन लगभग हैं, तो चलिए सीधे क्वेश्चन आंसर देखते हैं। फ्रेंड्स, जो चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स, और एक बात, आप में से बहुत जन पीडीएफ मांगते हैं, पीडीएफ देना पॉसिबल नहीं है ड्यू टू सम रीज़न, तो इसका मैं अल्टरनेट तरीका निकाला हूँ, ब्लॉगिंग के जरिए सारे क्वेश्चन आंसर आप तक पहुँचा दूँ। ब्लॉगिंग का जो वेबसाइट है डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, प्लीज़ आप उसे क्लिक करें और आप में से कमेंट कीजिए कि कौन सा तीन फॉर्मेट फिर फ़िलहाल है, उनमें से आपको कौन सा अच्छा लगता है। जैसे कि पहले क्वेश्चन आएगा, उसके बाद आंसर, और एक फॉर्मेट है चैप्टर वाइज चैप्टर के एंड में आंसर होगा, और एक है बहुत सारे चैप्टर होंगे लास्ट में एकदम आंसर होगा। हैश टैग वन, हैश टैग टू और हैश टैग थ्री के फॉर्मेट में लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जो ब्लॉग, ब्लॉगिंग के वेबसाइट में आप देखेंगे। तो उनमें से आपको कौन सा अच्छा लगता है कमेंट कीजिए, मैं उसी के फॉर्मेट में सारे क्वेश्चन आंसर अपलोड करूंगा। चलिए क्वेश्चन आंसर देखते हैं। Question number 1922, Which of the following scraper is used for scraping flat surface like surface plate? निम्न में से किस Scraper का उपयोग सपाट सतह जैसे सतह प्लेट को खुरचने के लिए किया जाता है? ऑप्शन में नहीं बोलूँगा, आप में से ही किसी ने सजेस्ट किए थे कि ऑप्शन ना बोले, उनमें से टाइम वेस्ट होता है ऑप्शन बोलने से। एक्चुअली एक सही बात है। तो चलिए बताइए कौन सा आंसर होगा ये क्वेश्चन का। Answer is option C, bull nose scraper. Friends, आप भी कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई करूंगा। Question number 1923, cutting angle of flat scraper between. Flat scraper का काटने का कोण डैश के बीच होता है। Answer is option A, 85 to 90 degree. Question number 1924, which of the following scraper is used for scraping the center portion of flat surface by drawing the stroke and often applied for finishing work? निम्नलिखित में से कौन सा Scraper का उपयोग स्ट्रोक को खींचकर समतल सतह के मध्य भाग के खुरचने के लिए किया जाता है और अक्सर परिष्करण कार्य के लिए लगाया जाता है? Answer is option A, hook scraper.
Question number 1925 which of the following scraper is used for scraping curved surface of plain bearing? सादे बियरिंग की घुमावदार सतह को खुरचने के लिए निम्नलिखित में से किस Scraper का उपयोग किया जाता है? Answer is option B, half round scraper. Question number 1926 cutting angle of half round scraper between. आधे गोल Scraper का कटिंग कोण क्या होता है? आंसर is option B, जो हाफ राउंड Scraper का कटिंग एंगल होता है 45 डिग्री टू 65 डिग्री होता है। Question number 1927 which of the following scraper is used for scraping small diameter hole and removing metal from intricate corner and for deburring the edges of hole? निम्न में से किस Scraper का उपयोग छोटे व्यास के छेद को स्क्रैप करने और जटिल कोने से धातु को हटाने और छेद के किनारों को हटाने के लिए किया जाता है? Answer is option A, triangular scraper. Question number 1928 cutting angle of triangular scraper is. त्रिभुजाकार Scraper का कटिंग कोण क्या होता है? Answer is 45 to 60 degree. Question number 1929 which of the following scraper used for scraping large bearing curves? निम्नलिखित में से किस Scraper का उपयोग बड़े बियरिंग कर्व्स को स्क्रैप करने के लिए किया जाता है? Answer is option C, bull nose scraper. Question number 1930 what is use to sharpen a scraper? Scraper को धारदार बनाने के लिए क्या इस्तेमाल होता है? Answer is option A, silicon carbide wheel. Silicon carbide wheel scraper को धारदार बनाने के लिए यूज होता है। Which of the following grit size is used for sharpening a scraper? निम्नलिखित में से किस ग्रिट आकार का उपयोग खुरचने की पीसने के लिए किया जाता है? जो, अ, सिलिकॉन कार्बाइड व्हील यूज होते हैं उसका ग्रिट साइज कितना होता होना चाहिए? आंसर is option D, 120 से लेके 150।
Question number 1932, the scrapers should not be ground frequently, which will reduce the cutting efficiency. To resharpen the scraper, the process used is. Scraper को बार-बार ग्राउंड ग्राइंडिंग नहीं किया जाना चाहिए, जिससे Scraper को फिर से तेज करने के लिए काटने की दक्षता कम हो जाएगी। जिस प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है वो क्या प्रक्रिया होता है? आंसर is, answer होता है option C, honing. Question number 1933, which type of wrench is used for gripping and turning pipes, tubes and cylindrical rods of different diameter? विभिन्न व्यास के पाइप, ट्यूब और बेलनाकार छड़ों को पकड़ने और मोड़ने के लिए किस प्रकार के रेंच का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन
ହଁ।
आप बताइए क्या होगा आंसर।
ଆଉ ସେ ସେ କରିବ ମୁଁ ତ ଗୋଟେ କାମ କରିଦେଲି ଏବେ ଆଉ।
Option A, Stillson pipe wrench. Question number 1934, Stillson pipe wrench are available in size. Stillson pipe wrench dash आकार में उपलब्ध है। Answer is option A, 6 inch to 24 inch. Question number 1935, the capacity of chain wrench is approximately. Chain wrench की क्षमता लगभग डैश है। Answer is option A, 50 M M to 150 M M. Question number 1936, which type of wrench is used for holding और ग्रिपिंग लार्ज डायमीटर पाइप? बड़े व्यास के पाइप को पकड़ने या ग्रिपिंग के लिए किस प्रकार के रेंच का उपयोग किया जाता है? Answer is option B, chain wrench. Question number 1937, which type of wrench is used on finished tubular surface to avoid marking और डैमेजिंग? ड्राइंग या क्षति से बचने के लिए तैयार ट्यूबुलर सतहों पर किस प्रकार के रेंच का उपयोग किया जाता है? Answer is option C, strap wrench. Question number 1938, which of the following wrench is used for gripping and turning pipes and round stocks in confined places? Which of the following wrench is used for gripping and turning pipes and round stocks in confined places? निम्नलिखित में से किस रेंच का उपयोग सीमित स्थानों में पाइप और गोल स्टॉक को पकड़ने और मोड़ने के लिए किया जाता है? Answer is option D, footprint wrench. Friends, आज के लिए बस इतना ही, और ज़्यादा कुछ क्वेश्चन नहीं देखेंगे।
चलिए और कुछ क्वेश्चन आंसर है इसमें, आज, आज ही इसी वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। Question number 1939, high carbon steel containing carbon is used for hand tool and rotating tools running at low speed. Dash carbon युक्त उच्च कार्बन स्टील का उपयोग हाथ के औजारों और कम गति पर चलने वाले घूर्णन उपकरणों के लिए किया जाता है। Answer is option A. Question number 1940, high speed steel cutting tool metal can retain hardness almost to red heat at. High speed steel काटने के उपकरण धातु लगभग डैश तापमान तक लाल गर्मी से कठोरता बनाए रख सकते हैं। Answer is option A, 600 degree Celsius. Question number 1941, which of the cutting tool metal have high resistance to abrasion but are not enough, not tough enough to withstand high shock load? काटने के उपकरण में से किस धातु में घर्षण के लिए उच्च प्रतिरोध है लेकिन उच्च सदमे भार का सामना करने के लिए पर्याप्त कठिन नहीं है? Answer is option B, high speed steel. Question number 1942, addition of dash cobalt in high speed steel referred to as super high speed steel. उच्च गति वाले स्टील में डैश कोबाल्ट का प्रयोग होने से सुपर हाई स्पीड स्टील कहा जाता है। Answer is option A, 8%। Cobalt use होने पर उसे सुपर हाई स्पीड स्टील कहा जाता है। Question number 1943, steelite can retain their hardness up to. Steelite अपनी कठोरता को डैश तक बनाए रख सकते हैं। Answer is option B, 700 degree Celsius. Question number 1944, tungsten carbide are tungsten carbide dash है। ऑप्शन आप बताएँगे। Option A, hard and brittle. Question number 1945, which of the following cutting tool metal is used for cutting low tensile material and cast iron? निम्न तन्यता सामग्री और कच्चा लोहा काटने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा काटने के उपकरण धातु का उपयोग किया जाता है? Option A, sorry option A नहीं होगा, option D. Answer is option D, cemented carbide.
Question number 1946 Which type of cutting tool metal tips are weak in tension? Any vibration or chatter will cause immediate failure of the cutting edge. तनाव होने पर किस प्रकार के कटिंग टूल मेटल टिप्स कमज़ोर होते हैं या किसी भी कंपन या चैटर से कटिंग एज की तत्काल विफलता होगी? Answer is option C, ceramic. Question number 1947 Which type of cutting tool metal is used for finishing cuts at high speed and fine feed? किस प्रकार के काटने के उपकरण का उपयोग, किस प्रकार के काटने के उपकरण का उपयोग उच्च गति और महीन फीड पर फिनिशिंग कट के लिए किया जाता है? Answer is option C, ceramic. Question number 1948 Which color of diamond is usually used for cutting tools, not used as gemstone? हीरे का कौन सा रंग आमतौर पर उपकरण काटने के लिए उपयोग किया जाता है जो रत्न पत्थर के रूप में उपयोग नहीं किया जाता है? रत्न पत्थर यानी जो हम लोग पहनते हैं अंगूठी, वो यूज नहीं होता है, वो सिर्फ काटने के लिए यूज होता है। आंसर is black और ब्राउन, ऑप्शन ए, ये सिर्फ काटने के लिए यूज होता है। Next question, question number 1949 Ceramics are approximately 3 times harder than. Ceramic dash से लगभग 3 गुना कठिन है। Answer is option D, high speed steel. तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। फ्रेंड्स ब्लॉगिंग का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, उनमें से आपको कौन सा अच्छा लगता है फॉर्मेट क्वेश्चन आप देख लीजिए। वहाँ पर मैं लिखा हूँ हैश टैग वन दे के और हैश टैग टू और हैश टैग थ्री, इन तीन सैंपल मिलेंगे। उनमें से आपको पढ़ने के लिए कौन सा अच्छा लगता है। एक निमी असाइनमेंट होगा और एक ऑब्जेक्टिव होगा और एक न-, पूरा फुल चैप्टर होगा। देख लीजिएगा आप वहाँ पर। यहाँ पर तो मैं वो लिंक नहीं लाया हूँ, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा ब्लॉगिंग का जो लिंक है। उसी हिसाब से सारा क्वेश्चन आंसर आप वहाँ पर डायरेक्टली पढ़ पाएंगे। आप वीडियो को पहले भी पूरा देखिए, फिर आपको पता चलेगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.